हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो है in all information related to NDA exam. But इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा कि जिस तरह से आप Impetus Gurukul के चैनल से जुड़े और जुड़ते जा रहे हैं, उसको देखते हुए इम्पिटस ने डिसाइड किया कि डिफेंस से के क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं तो इसके लिए एक सेपरेट चैनल बनाया जाए और इसमें डिफेंस से रिलेटेड जो जो एग्जाम्स होते हैं, उनके जो पेपर्स होते हैं, उनका रिलेटेड सिलेबस होता है, उसके एक सेपरेट वीडियोस आपको मिले। तो मैं आप सबको ये बताना चाहूंगा कि Impetus Gurukul ने एक अपना नया चैनल स्टार्ट किया है जिस पर आप ये सेशन देख रहे हैं, Impetus Gurukul defence academy. आप इसको भी सब्सक्राइब करें, मेन चैनल के साथ साथ इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको समय समय पर सारे डिफेंस कोर्सेज की इंफॉर्मेशन मिलेगी। एक और बात कि अगर कोई बच्चा ये सोचता है कि उसे डिफेंस में जाना है तो उसका रास्ता जितना आसान है उतना ही मुश्किल है। आसान जब है जब वो उसके पास सारी इंफॉर्मेशन सही समय पर सही हो, और मुश्किल जब है जब इंफॉर्मेशन हमारे पास समय पे नहीं मिलती हमें, या हम मिसगाइडेड रहते हैं। तो इस चैनल का पर्पज ही यही है। तो इस चैनल पे आपको डिफेंस से रिलेटेड जो जो एग्जाम्स होते हैं उन सारे एग्जाम्स के अलग-अलग सेशंस मिलेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल एनडीए हुआ, सीडीएस हुआ, एफकेट हुआ, टीएस एंट्री हुई, नेवी टेक एंट्री हुई, एक्सवाई ग्रुप हुआ, यानी जितने भी पॉसिबल एनसीसी एंट्री हुई, टेक्निकल एंट्री हुई, जो जो पॉसिबल एग्जाम्स होते हैं वो सारे अलग-अलग सेशंस में लूंगा, क्योंकि एक सेशंस के साथ भी कई बार कंफ्यूजन होता है। तो स्टार्ट मैं एनडीए के सेशन से कर रहा हूं, पर आपको इस चैनल पे आने वाले दिनों में डिफेंस से रिलेटेड सारे सेशंस मिलते जाएंगे। इवन एसएसबी के लिए क्या करना है, एसएसबी से रिलेटेड सेशंस। कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि टीएस की एसएसबी अलग होती है, एनडीए की अलग होती है, यानी जो आपके रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, वो भी। तो इस सेशन को देखने के बाद यदि आपके कोई क्वेश्चंस हों, डाउट्स हों, तो जरूर इस कमेंट्स में लिखें। तो आने वाले दिनों में जो सेशंस आपको मिलेंगे, जो आप क्वेश्चन पूछेंगे तो उसके सारे रिप्लाई भी मिलेंगे। चलिए अब बात करते हैं हम डिफेंस की। तो जब भी हम बात करते हैं डिफेंस की, तो डिफेंस का जैसे ही वर्ड आता है तो एक अलग कहीं एनर्जी आती है और कई लोगों को ऐसा लगता है कि मुझे अपनी कंट्री के लिए कुछ करना है। देखिए एक बात बिल्कुल क्लियर रखिए कि कंट्री के लिए करने के लिए जरूरी नहीं कि आप डिफेंस में या सेना में जाएं, बट अगर आपका मन है, आपकी इच्छा है कि आप डिफेंस में जाना चाहें तो डिफेंस में बिल्कुल जा सकते हैं, बशर्त है समय रहते हुए जाएं। बहुत सारी अलग-अलग एंट्री होती है, आपको क्या बनना है। अगर आपको ऑफिसर रैंक पे जाना है तो क्या करना होगा, सोल्जर रैंक पे जाना है तो क्या करना होगा। तो अगर जब हम बात करते हैं, जैसे ये वर्ड आप लोगों ने हमेशा सुना एनडीए, तो जैसे ही हम एनडीए की बात करते हैं मीन्स ऑफिसर रैंक की बात करते हैं। ये स्टार्ट यहां से होता है कि अगर आप ऑफिसर रैंकिंग पे जाना चाहें तो आपके पास ट्वेल्थ के साथ या ट्वेल्थ के बाद ये एक ऑप्शन होता है। पर कई बच्चे एनडीए में इसलिए फेल हो जाते हैं या नहीं निकल पाते क्योंकि या तो उन्हें लेट पता चलता है, या सही इंफॉर्मेशन नहीं होती, या छोटी-छोटी चीजें नहीं पता होती। क्योंकि एक एनडीए की जब बात करते हैं तो केवल रिटन एग्जाम अकेला नहीं है। रिटन एग्जाम के क्वालिफाई करने के बाद, यानी रिटन एग्जाम के कट ऑफ को क्रॉस करने के बाद आपको फाइव डेज एसएसबी को देना होता है और उसके बाद आप फाइनली रिकमेंड होते हैं। तो ये जो फाइव डे का प्रोसीजर क्या है ये हम अगले सेशन में बात करेंगे, पर सबसे पहले हम बात करते हैं रिटन एग्जाम्स की कि रिटन एग्जाम कौन-कौन दे सकता है। क्योंकि मैं ये आज सेशन ले रहा हूं तो ऑब्वियसली मैं अभी करंट एनडीए के बारे में बात करूंगा, पर ये सेशन आगे तक आपको काफी काम आएगा। सबसे बड़ा कंफ्यूजन एक होता है एज को लेके, कट ऑफ को लेके, सिलेबस को लेके, पढ़ना कैसे चाहिए, कौन-कौन सी बुक्स पढ़ें, ये सारी बातें हैं जो मैं इस सेशन में कवर करूंगा। तो वन बाय वन मैं एक एक स्लाइड लेता जाऊंगा और आपको बताता चलूंगा और काफी सारी डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेंगी, तो आप चाहें तो नोट करते चलें जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहले हम बात करते हैं कि अभी क्योंकि ये सेशन मैं आज आपका ले रहा हूं, तो NDA 21 की एनडीए कंडक्ट कौन करता है, तो यूपीएससी एनडीए कंडक्ट करती है और यूपीएससी अपना एकेडमिक कैलेंडर हर साल डिक्लेयर कर देती है समय से पहले। तो नेक्स्ट ईयर में एनडीए के एग्जाम कब कब होंगे इसकी इंफॉर्मेशन यूपीएससी ने डिक्लेयर कर दी है। पहला एग्जाम जो है वो है 18 अप्रैल को, जिसे हम एनडीए 1 बोलते हैं, और जो एनडीए 2 होता है, साल में दो एग्जाम होते हैं, उसका है 2021 में। ये सेशन उन सभी बच्चों के लिए काम का है जो 10th या 11th क्लास में है या 12th क्लास में। आप ये मत सोचिए कि इस डेट से कोई मतलब है। अगर आप क्लास 10th में हैं तो प्रिपरेशन करने का राइट टाइम क्या है, तो मैं बोलूंगा यही राइट टाइम है। 11th में तो भी, क्योंकि जितना पहले करेंगे उतना आपको फायदा मिलेगा। दूसरा, कई बच्चे आईआईटी और एनडीए को लेके बड़ा कंफ्यूज होते हैं, वो भी मुझे आपको बताना है कि आईआईटी और एनडीए में क्या डिफरेंस है। और एक और बात होती है कि एनडीए एक ऐसा एग्जाम है, बाकी जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो मेडिकल का हो, चाहे आईआईटी का हो, चाहे क्लेट का हो, उसमें और एनडीए में एक डिफरेंट पर्सनालिटी लगती है। क्योंकि एनडीए एक ऐसा एग्जाम है जिसमें आप अगर एनडीए के लिए आप सोचें तो आप ऑफिसर रैंक पे जाते हैं, और ऑफिसर रैंक में जाते हैं तो वो सारी क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए जो एक ऑफिसर में होती है, और वो भी किसके लिए, कंट्री के लिए, यानी कंट्री फर्स्ट। तो बहुत अलग एटीट्यूड आपका होना चाहिए। इसलिए मैं बोलता हूं कि एनडीए जितना सुनने में इजी लगता है उतना ही टफ हो सकता है और उतना ही इजी हो सकता है आपके थॉट प्रोसेस के। तो जितना पहले आप स्टार्ट करेंगे उसका फायदा उतना मिलेगा। तो नंबर वन बात करता हूं कि इस साल की एनडीए की एग्जाम है, हर साल एनडीए अप्रैल में ही होता है और दूसरा जो एनडीए होता है नॉर्मली सितंबर में, कभी-कभी अक्टूबर नवंबर में भी होता है। तो ये एनडीए के हमेशा हर साल के दो बार पे पेपर होते हैं, जिसे एनडीए 1 और एनडीए 2 कहा जाता है।
राइट, जिसे एनडीए 1 और एनडीए 2 कहा जाता है, जो अप्रैल और सितंबर या अक्टूबर नवंबर में होते हैं, जिसका हर साल एकेडमिक कैलेंडर आता है। इस साल की बात करें तो ये अप्रैल वाला और सितंबर वाला आ गया। अब बात करते हैं कि अगर अप्रैल वाले के लिए देखें तो अक्सर जो फर्स्ट एनडीए होता है उसके लिए एनडीए 2 के बाद हमें सेवन टू एट मंथ मिलते हैं, पर एनडीए 2 के लिए कम टाइम मिलता है। तो हर एक बच्चा जो एनडीए के लिए इच्छा रखता है उसको सबसे ज्यादा अपना टाइम जो मिलेगा वो मिलेगा अप्रैल अटेम्प्ट के लिए, इसलिए जितना हो सकता है उतना फोकस होकर पढ़ाई करेगा तो फायदा मिलेगा। अब बात आती है कि ये जैसे इसके अनाउंसमेंट डेट वगैरह आ जाती है, जैसे एनडीए 1 के लिए नोटिफिकेशन थर्टीएथ दिसंबर को आएगा, नाइनटी दिसंबर जनवरी तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, एडमिट कार्ड मार्च में आ जाएगा और 18 अप्रैल को एग्जाम। इतना पहले से हमें पता होता है, तो जिस भी साल के लिए आप एलिजिबल। ऐसे ही एनडीए 2 के लिए नाइन्थ ऑफ जून को नोटिफिकेशन आएगा, 29 जून तक फिल कर सकते हैं, अगस्त में एडमिट कार्ड आएगा और 5 सितंबर को आपका एग्जाम होगा और करीब विद इन 40 डेज इसका रिजल्ट आ जाता है। अब ये तो एक बेसिक, पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होती है एज लिमिट। कौन बच्चा है जो एनडीए दे सकता है, ये एक सबसे इंपॉर्टेंट और समझने वाली चीज है जिसपे कई लोगों को सही इंफॉर्मेशन नहीं होती। मेरे पास जो सबसे हाईएस्ट क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं कि सर मेरी डेट ऑफ बर्थ ये है, मैं एलिजिबल हूं कि नहीं। जब भी कोई बच्चा मुझसे पूछता है मुझे बताने में तकलीफ नहीं होती, पर मैं ये सोचता हूं कि जो बच्चा मुझसे ये पूछ रहा है डेट देके कि सर, जैसे मैं आपको बताऊं, सर मेरी डेट है 2/5/2002, क्या मैं एनडीए 1 के लिए एलिजिबल हूं? तो जब कोई बच्चा ये पूछता है तो मैं ये सोचता हूं कि अगर कोई बच्चा एनडीए पढ़ रहा है तो उसको इतनी चीजें खुद से करना चाहिए। इसीलिए सेशन में बहुत डिटेल में ले रहा हूं, आप इसको पूरा सुनेंगे, आपको एक एक छोटी छोटी चीजें बताऊंगा और फिर आपको आने वाले दिनों में ऐसा नहीं कि केवल ये सेशन होगा, क्लासेस भी मिलेंगी जो आपको बहुत हेल्प करेंगी कि प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए, पेपर सॉल्विंग टेक्निक्स क्या होना चाहिए, ये सब चीजें आपको समझ में आएंगी। तो सबसे पहले मैं बात करूं कि एनडीए के लिए वो कैंडिडेट एलिजिबल है जिसकी एज 16.5 से 19.5 के बीच में है। पर यही सबसे बड़ा कंफ्यूजन है और बच्चे जब मुझसे पूछते हैं तो वो गलत नहीं पूछते, मैं ये नहीं कहूंगा, क्योंकि अगर कोई बच्चा ये बोलता है कि सर मेरी एज 2/5/2002 है तो क्या मैं एलिजिबल हूं, मैं आपको पहले इसका एक कंसेप्ट बता दूं, फिर आपके सारे कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे और ये भी समझ में आएगा कि क्यों कोई मुझसे पूछता है। देखिए ये बिल्कुल वही डेट लिखी, अभी मुझसे बिल्कुल सेशन के पहले ही किसी ने पूछा कि सर मेरी डेट ऑफ बर्थ है 2/5/2002, क्या मैं एनडीए 1 के लिए एलिजिबल हूं। याद रखिएगा बच्चों आप लोग कि अगर आप मान लीजिए 21 में दे रहे हैं तो ये डेट है, अगर आप 22 में एग्जाम दे रहे होते तो क्या होता वो भी मैं बताता हूं, 23 में दे रहे होते तो क्या होता बताता हूं। सबसे पहले मैं इस बच्चे की क्वारी दूर करूं। अगर किसी बच्चे की एज है जीरो टू जीरो फाइव तो आज की डेट में वो कितने साल का है? तो आज की डेट है, क्योंकि आज डेट है इलेवेंथ अक्टूबर सितंबर, तो हम इसी से निकाल लेते हैं। चलिए 2020, और जब ये लिखता है zero two zero five two thousand two, तो यहां पर आपको मिलता है 9, ये मिलता है 4, ये मिलता है 18, राइट। यानी सबसे पहले हम समझें कि ये 2/5/2002 को हुआ, इसकी एज है 18 ईयर 4 मंथ और 9 डेज, फिर भी ये बच्चा एलिजिबल नहीं है। तो ये कंफ्यूज इसलिए होता है कि सर आप बोलते हैं 19.5, मेरी एज तो 19 से कम है, फिर मैं क्यों एलिजिबल नहीं हूं? तो एक्चुअल में लॉजिक ये नहीं है, लॉजिक ये है कि जैसे NDA 1 के लिए वो बच्चा एलिजिबल है जिसकी डेट 2 जुलाई 2002 है या फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जुलाई मतलब सेवेंथ हो गया, फर्स्ट जुलाई 2005 के बीच में। अब ये क्या हुआ, ये इसके थोड़ा सा पहले हुआ है, कब? मई है, इसलिए ये इस डेट से थोड़ा सा हुआ, इसलिए नहीं है। तो ये बहुत कॉमन बात है। अब मैं तो कह रहा हूं आप अभी ये 5 लिखा, मैं अगर यहां जीरो वन कर दूं, या मैं, मैं आपको एक और बात बताता हूं, थोड़ा समझना। कोई बच्चा ये बोले कि मेरी सर डेट ऑफ बर्थ जो है वो है नौ दस दो हजार एक, क्या मैं एलिजिबल हूं? फिर क्वेश्चन आएगा तो मैं कहूंगा बेटा आज की डेट से आप सब्ट्रैक्ट करके देखिए। तो आज की डेट के हिसाब से भी और एग्जाम डेट के समय की क्या बात होती है वो बताता हूं। तो ये हुई आज ग्यारह, ग्यारह नौ दो हजार बीस। अब जब मैं इसको सब्ट्रैक्ट करता हूं, ठीक है, तो 9 में से 10 मंथ नहीं जाएंगे तो एक मंथ यहां से ले लिया मैंने, तो ये हो गए 12 और 9 21 बेटा, यस और नो। तो 12 प्लस 9 ये हो गया 21। अब आपने माइनस किया तो 2, 21 में से गए तो 11, और ये हो गया कितना, ये 19 हो गया तो 18। अब कहने को ये, कहने को ये बच्चा कितने साल का बेटा, 18 साल 11 महीने 2 दिन, बट ये एलिजिबल नहीं है। तो कंफ्यूजन यहीं से स्टार्ट होता है कि मैं कह तो रहा हूं 19.5 हूं और सर मैं 18 साल 11 महीने का हूं, पर मैं क्यों एलिजिबल नहीं हूं? तो मैं ये आपको समझाता हूं। यस, तो ये बच्चा कहने को 18 साल 11 महीने 2 दिन का है, बट ये एलिजिबल नहीं है। तो इसका कंसेप्ट ये है, जो थोड़ा सा आप समझ लें फिर हम आगे आ जाएंगे, कि ये जो एज होती है जब बच्चा एंट्रेंस एग्जाम देता है और वो एकेडमी तक जाता है, उस बीच में जो प्रोसेस टाइम होता है वो लगभग छह सात आठ महीने का होता है। तो ये वो एकेडमी के लिए देते हैं कि आप जब इंटर हो रहे हैं एकेडमी में तो उन्नीस नाइनटीन पॉइंट फाइव से कम या सिक्सटीन पॉइंट फाइव से ज्यादा हो। ये एक्चुअल में लॉजिक है। थोड़ा सा अगर आप ये समझेंगे तो आपका कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा। तो हाईएस्ट जो क्वेश्चन पूछे जाना, इसलिए मैं इस पे टाइम दे रहा हूं इतना कि हाईएस्ट पूछे जाने वाला जो क्वेश्चन है वो एज को लेकर है। और किसी बच्चे का ये क्वेश्चन कोई गलत नहीं होता कि वो कहता है कि सर मैं अभी तो 19 साल का हूं और वहां साढ़े उन्नीस लिखा, मैं एलिजिबल क्यों नहीं हूं, तो उसका रीजन ये है। तो इसका एक सिंपल सा मैं आपको फॉर्मूला बता सकता हूं कि आप कभी भी किसी भी एनडीए को दें, चाहे एनडीए 1, चाहे एनडीए 2, चाहे 2024 का, उनका एक कंसेप्ट समझ लीजिए। अगर आपने उस कंसेप्ट को समझ लिया तो मुझे लगता है आपको कभी कंफ्यूजन ही नहीं हो सकता। क्या है कि उन्होंने आपसे मांगा 2 जुलाई। अगर मैं बोलूं कि जैसे इस साल का एग्जाम है 18 अप्रैल को, ठीक है, 18 अप्रैल को, सॉरी 18 अप्रैल 2021, मांगी क्या है डेट, देखिए जरा, 2 जुलाई 2002, राइट। थोड़ा समझना, अब इसको मैं माइनस करना चाहूं तो एक साल यहां से ले लूं, तो एक साल अगर मैं यहां से लूं तो 12 महीने, तो 8 हो गया ये 18, तो ये हो गया 16 11, ये 20 18। यानी जब वो एग्जाम देने वाला दिन हो उस दिन उसकी अगर डेट ऑफ मतलब उसकी एज 18 साल 11 महीने 16 दिन है तो वो एलिजिबल है। अब आपको लॉजिक भी समझ में आ गया होगा, 18 साल 11 महीने 16 दिन लगभग। अब देखो इसके बाद अगर लॉजिक देखें तो 6-7 महीने का टाइम होता है, 19.5 में वो एक इतने एग्जाम होता है, रिजल्ट आता है, एसएसबी होता है, ये प्रोसेस में वो एक बात मान के चलते हैं। और ऐसे ही अगर यहां पर हम जाएं, जब इसको माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा, देखिए मैं वो भी बता देता हूं कि अगर आप इसको भी माइनस करेंगे एग्जाम वाले दिन पे, तो आज 18/4/2021, ये सब्ट्रैक्ट करना भी सीख लीजिए, 1 जुलाई है ना, 1 जुलाई 2005, तो एक साल यहां से लिया तो 18 महीने, तो ये फिर 11 मिला, ये कितना मिला बेटा 17, और ये कितना मिला, ये 20 हो गया तो 15। यानी अगर कोई बच्चा 15 साल 11 महीने 17 दिन का है तो इंटर हो सकता है, और 18 साल 11 महीने 18 दिन 11 महीने 16 साल का है, वो सॉरी 18 साल 11 महीने और 16 दिन का है तो भी वो इंटर हो सकता है, इस बीच में होता है। तो एक तरह से टेंटेटिव समझ लें कि 16 साल से 19 साल के बीच के अगर आप हो, 19 से थोड़ा कम ही मान लो, तो आप एलिजिबल हो।
ये एज क्राइटेरिया को लेके ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसका मैंने आपको एक लॉजिक बताया। अब बात आती है कि अगर NDA 1, NDA 2, 21 की जगह 22 की बात हो रही तो क्या होगा? तो यहां पर 2002 की जगह 2003 हो जाएगा, यहां पे 5 की जगह 6 हो जाएगा, बस। ऐसा NDA 1 के लिए कर सकते हैं, ऐसे ही NDA 2 के लिए कर सकते हैं। आप एक एक साल बढ़ा लें तो इससे आपका कंफ्यूजन सबसे पहले खत्म हुआ। आप अपनी डेट ऑफ बर्थ देखें, इसके बीच में है तो पूछें क्वेश्चन, नहीं तो ना पूछें, उलझे ही ना। सीधा लॉजिक है कि जुलाई 2 से लेके 2005 से लेके और 2002 से लेके 2005 तक, बस इन डेट को भी इंक्लूड करते हैं वो। अच्छा, कोई बच्चा अगर इस डेट ऑफ बर्थ का है, 11th क्लास में है या 12th अपीयरिंग है, वो एग्जाम दे सकता है कि नहीं? ये दूसरा मुझसे पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, 11th या 12th में है। इसका भी मैं आपको कंसेप्ट बता दूं कि जो बच्चा 11th में या 12th में और इस डेट ऑफ बर्थ में, तो वो एग्जाम दे सकता है, बट वो कंसीडर नहीं होगा। केवल वो बच्चे को ही कंसीडर कर सकते हैं जो 12th पास है या NDA 1 के समय 12th का एग्जाम होता है और SSB के तक वो NDA 1 का 12th का रिजल्ट आ जाए, है ना। तो ये एक बेसिक लॉजिक है। तो अगर कोई बच्चा, जैसे अभी मान लो सितंबर में जब एग्जाम होता है, तो जो 12th अपीयरिंग होता है वो एग्जाम जरूर दे सकता है, पर वो एलिजिबल नहीं होता। अप्रैल वाला बच्चा इसलिए एलिजिबल होता है क्योंकि मार्च में 12th के एग्जाम होते हैं और मई में रिजल्ट आ जाता है। तो ये एक बेसिक चीज है। तो कई लोग जो इस एज वाले होते हैं वो फॉर्म भरते हैं, उनको कंसीडर भी कर, मतलब हो जाता है वो, बट वो एलिजिबल नहीं होते अगर वो रिटर्न एग्जाम भी क्वालिफाई कर लें तो। अब बात आती है थोड़ी आगे कि अगर हम डिफेंस के बारे में सोचते हैं तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अहम पॉइंट है। सबसे पहले हम समझें कि अगर वो आर्मी में जाना चाहता है तो उसके पास चॉइस सब्जेक्ट एनी हो, मतलब चलेगा, यानी 12th पास ही मांगा जाएगा या 12th इक्विवेलेंट, वो किसी भी स्टेट का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, यानी वो पीसीएम है तो भी एलिजिबल है, पीसीबी है मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तो भी एलिजिबल है, कॉमर्स है, कॉमर्स है तो भी एलिजिबल है, आर्ट्स है तो भी एलिजिबल है, राइट। यानी आर्मी विंग्स के लिए ऑफिसर रैंक पे भी सब्जेक्ट का प्रॉब्लम नहीं होता। बट अगर आप एयरफोर्स और नेवल एकेडमी का सोच रहे हैं तो आपके पास फिजिक्स और मैथ्स होना जरूरी है, ये ध्यान रखिए। बिल्कुल क्लियरली दिया है फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री ना भी हो चलेगा। कई बार कुछ स्कूलों में ऑप्शन होता है, अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में तो बहुत चेंजेस आ रहे हैं, आगे हो सकता है इसमें भी कुछ चेंजेस आए, बट ये सिंपल सा लॉजिक है कि फिजिक्स और मैथमेटिक्स। तो अगर कोई बच्चा 10th में है और डिफेंस में सोचता है तो मैं बोलूंगा पीसीएम ही सब्जेक्ट ले, बिना किसी कंफ्यूजन के। बिग पीसीएम भली ना ले, केमिस्ट्री भली ना ले, पर फिजिक्स मैथ्स जरूर ले, जिससे वो तीनों विंग्स के लिए ओपन हो जाए। अदरवाइज अगर उसका कॉमर्स आर्ट्स है तो फिर वो प्रॉब्लम होता है। पर मान लीजिए आप 11th कर चुके हैं या 12th में हैं और कॉमर्स या आर्ट्स है, तो फिर आप आर्मी के लिए प्रिपरेशन करें। अब आती है दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि आर्मी के लिए प्रिपरेशन करें तो क्या जो बच्चा कॉमर्स वाला है या जो बच्चा बायो वाला है उसको मैथ्स का पेपर नहीं देना होता? वो आगे जाके सीडीएस में होता है, इधर नहीं होता। तो यहां पर तो उसको 11th 12th का मैथ्स का पेपर देना ही होगा, मतलब जो मैथ्स पेपर होता है वो देना ही होगा। इसलिए सब्जेक्ट सिलेक्शन सही हो तो अच्छा है, अदरवाइज नो प्रॉब्लम। अब कर चुके हैं तो मैथ्स पढ़नी पड़ेगी और बिल्कुल start from basic to advance level, यानी आप नाइन्थ टेंथ की बुक उठा के मैथ्स पढ़ें, आपको फायदा मिलेगा। ये एक बात हुई। अब बात होती है पेपर की, जो मैंने आपसे बोला। तो पेपर दो होते हैं, एक पेपर होता है जिसे हम बोलते हैं मैथमेटिक्स, जो कंपलसरी है, चाहे आपका कॉमर्स सब्जेक्ट हो, चाहे आपका आर्ट्स हो, चाहे बायो। हाँ, और दूसरा होता है जनरल एबिलिटी टेस्ट, जिसे हम जीएटी बोलते हैं। दोनों पेपर ढाई ढाई घंटे के होते हैं, बट मैथ्स का पेपर 300 मार्क्स का होता है और जीएटी का 600 मार्क्स का। मैथ्स में 120 क्वेश्चंस आते हैं और जीएटी में 150 क्वेश्चन आते हैं। इसमें आपको मार्किंग स्कीम जो होती है वो 2.5 और राइट के मिलते हैं और रॉन्ग के 2.5 बाय 3 यानी 0.833 के आसपास। जीएटी में मार्किंग स्कीम होती है 4R और निगेटिव मार्किंग होती है 4 बाय 3 यानी one by three three, one point three three. इस तरह से रिटर्न जो एग्जाम होता है वो 900 का होता है। इसके मार्क्स के बेसिस पर, इसके मार्क्स के बेसिस पर आप पहला फेज क्लियर करते हैं, जिसे हम बोल सकते हैं। फेज 2 होता है एसएसबी, वो भी 900 का ही होता है, 900 का ही होता है, और उन दोनों के ओवरऑल स्कोर से आप फाइनली रिकमेंड होते हैं या नहीं होते हैं। तो पहले आपको रिटर्न एग्जाम में, रिटर्न एग्जाम का एक प्रॉपर कट ऑफ होता है, हर साल का अलग-अलग होता है। उस कट ऑफ को अगर आप क्लियर कर रहे हैं तो आप क्वालिफाई हैं, नहीं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। फिर आप अगला एनडीए दे सकते हैं, और जब तक एनडीए दे सकते हैं जब तक कि आपकी एज ना निकल जाए। तो टेंटेटिव 19 साल के पहले, मतलब 18 साल 11 महीने तक के हो तो दे सकते हो। बाई चांस ये एज निकल जाए तो निराश होने वाली बात नहीं, फिर सीडीएस एफकेट आगे की आ जाती है। इतना कुछ स्कोप है जिसकी हद नहीं, पर अभी ये पूरा फोकस एनडीए पे। इसमें मैं ना टीएस की बात करूंगा, ना नेवी टेक की, ना किसी और की। एक समय में एक सेशन डिस्कस करने से बहुत फायदा होता है। ये आइसोलेशन, आइसोलेशन चैनल का रखने का रीजन भी यही है कि आइसोलेटेड रहेंगी चीजें, आपको बहुत प्रॉपरली और अच्छे से मिल पाए, यही पर्पज है। तो ये बात समझ में आ गई होगी आपको। इस तरह से दो पेपर आपको देने होते हैं। मैथ्स का पेपर में क्वेश्चन कम होते हैं, टाइम उतना ही होता है जीएटी में, क्योंकि मैथमेटिकल नहीं होते इसलिए। पर जब बात आती है जीएटी की, तो जीएटी का मतलब क्या होता है ये बहुत लोग नहीं समझते, वो भी मैं आपको बताता हूं। जब बात आती है मैथ्स की, पेपर 1 की, जो 300 मार्क्स का है, तो इसमें पूरा 11th और 12th का ही मैथ्स होता है।
इसके लिए बेस्ट बुक जो है वो है एनसीईआरटी की। आप किसी भी स्टेट के हो पर एनसीईआरटी की बुक ले लें, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं एनसीईआरटी से। और अगर चाहें तो previous year के पेपर ले लें, previous year paper काफी हेल्प करेंगे। उसके लिए आपको मार्केट में बुक मिल जाएगी, 2010 से अब तक के सारे पेपर्स की बुक ले लें। और कोई और भी बुक लेना चाहे तो आर एस अग्रवाल की बुक ले सकते हैं। अब इसमें पूरा इलेवेंथ ट्वेल्थ का सिलेबस है, like algebra, matrices, determinant, trigonometry. कहने को ये अलजेब्रा लिखा है पर अलजेब्रा मतलब होता है set theory, complex number, binomial theorem, progression, है ना, expo series, log series, matrices, determinant, ये सब मिला के हम परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, इन सबको हम बोलते हैं अलजेब्रा। ट्रिग्नोमेट्री पूरी आती है इलेवेंथ ट्वेल्थ लेवल की अच्छी। एनालिटिकल ज्योमेट्री का मतलब होता है टू डी एंड थ्री डी, ये पूरा आता है, इलेवेंथ ट्वेल्थ का सिलेबस है। इस पे ज्यादा हमें वो differential calculus, integral calculus, equation, vector algebra, vector algebra के साथ साथ थ्री डी वहां आ गई, स्टेटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी। इस तरह से पूरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ का पेपर होता है, मैथ्स पेपर वन जिसे बोला जाता है। अब बात आती है जब हम पेपर टू पे आते हैं तो पेपर टू जो है वो इंग्लिश पेपर टू में दो पार्ट होते हैं, part A and part B. Part A में होता है इंग्लिश जिसके मैक्सिमम मार्क्स 200 होते हैं, पार्ट बी में होता है जीएटी जिसके मैक्सिमम मार्क्स 400 होते हैं। अब ये जो 200 मार्क्स का पेपर है इंग्लिश का, इंग्लिश मैथ्स के बाद दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट कोई सब्जेक्ट होता है तो आप दिमाग में रख लो कि वो इंग्लिश है। अब इंग्लिश क्यों इंपॉर्टेंट है? कई बच्चे ये बोलते हैं कि सर इंग्लिश क्यों इंपॉर्टेंट है, ना होता इंग्लिश तो मैं आपको एक चीज बता दूं कि इंग्लिश इसलिए, वैसे एनडीए में इंग्लिश का लेवल काफी कम होता है, कोई चिंता की बात नहीं है, बट क्योंकि आप ऑफिसर रैंक पे जा रहे होते हैं और आपको इंडिया के सारे लोगों को डील करना होता है या वर्ल्ड को कहीं पे भी, तो आपका इंग्लिश का बेसिक नॉलेज अच्छा हो, इसलिए इंग्लिश इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आप इससे बच ना पाए, ना बचें। अब बात आती है कि अगर आपका मीडियम हिंदी है तो क्या करें। कोई बात नहीं, आप जिस भी क्लास में टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ इमीडिएटली हिंदी की बुक बंद करके इंग्लिश पढ़ें। दूसरा, आपको इंग्लिश में क्या-क्या करना है वो एफर्ट बताता हूं, क्योंकि हम कोई भी लैंग्वेज जब भी बोलते हैं जब हम वो सुनते हैं, तो आपको थोड़ा इंग्लिश लिसनिंग की आदत डालनी चाहिए। इंग्लिश सीरियल या इंग्लिश न्यूज सुनने की आदत डालेंगे। न्यूज सुनने में दो फायदे हैं, इंग्लिश तो सुन ही रहे हैं, साथ में आपको करंट अफेयर्स की इंफॉर्मेशन भी मिल रही। जब भी इंग्लिश न्यूज सुने तो अपने साथ न्यूज पेन कॉपी रखें, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं वो आप नोट करते हुए चलें। जैसे आज की डेट में हम देखें तो कोविड को लेके हम बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले समय में मिलेंगे करंट अफेयर्स में।
किस कंट्री ने कैसे कंट्रोल किया, कैसे हुआ, क्या क्या इसका वैक्सीन कौन कौन सी वर्ल्ड कंपनी वर्ल्ड कंट्री तैयार कर रही है, ऐसे बहुत कुछ होगा। या अभी इंडिया चाइना बॉर्डर पे जो आप देख रहे हैं टेंशन चल रही है, उस पे इंडिया का क्या एक्शन है, चाइना का क्या एक्शन है, हमारी जो आर्मी जो है या हमारी जो एयरफोर्स है उनके क्या क्या एक्शंस हैं, गवर्नमेंट क्या कर रही है, ऐसी बहुत सारी। तो न्यूज़ सुनने में जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उनको नोट डाउन करें। न्यूज़ मतलब न्यूज़ होती है, न्यूज़ मतलब ये नहीं कि वो सुशांत सिंह कंगना रनौत का घर टूट गया, ये नहीं। न्यूज़ मतलब जो वर्ल्ड न्यूज़ जिसे बोलते हैं, बीबीसी सुनने की आदत डालें, द हिंदू न्यूज़ पढ़ें। न्यूज़ पढ़ने रीडिंग में देखिए पहला होता है लिसनिंग, फिर होता है रीडिंग। हिंदी इंग्लिश न्यूज़पेपर की आदत डालें, हिंदू रेगुलर पढ़ना चालू कर दें, चाहे ना समझ में आए, दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन कुछ नहीं आएगा, नो प्रॉब्लम, फिर धीरे धीरे आने लगेगा। उसके प्रॉपर नोट्स बनाएं तो उससे आपकी एक इंग्लिश की हैबिट बढ़ेगी। तो एक दो फायदे होंगे एक साथ, एक तो इंग्लिश का आपका सिलेबस कवर हो रहा है, साथ में आपका इंग्लिश भी इंप्रूव हो रहा है और करंट अफेयर्स भी, आप न्यूज भी वर्ल्ड हिस्ट्री से, क्योंकि जब एसएसबी देने जाओगे तो कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे, तो ये भी एक तरह से तैयार हो रहा है और ये जितना पहले करेंगे उतना अच्छा है। यही डिफरेंस है बाकी एग्जाम में और डिफेंस में। अगर हम बाकी एग्जाम की बात करें, हम बात करें आईआईटी की तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स देना, अगर हम बात करें नीट की तो हमें फिजिक्स केमिस्ट्री बॉटनी जूलॉजी देना, अगर हम बात करें क्लेट की तो अकाउंट या लॉ के एग्जाम्स देने, अगर हम बात करें कोई भी सीए फाउंडेशन की तो उसके देने। पर जब हम डिफेंस की बात करते हैं तो हमारी ओवरऑल पर्सनालिटी चेक की जाती है, हमारी ओवरऑल नॉलेज देखी जाती है, यानी हम एक कितने अच्छे ऑलराउंडर हैं इस पे डिपेंड करेगा। तो ये सब चीजें कोई एक दिन का प्रोसेस नहीं होती। तो कई लोग ये सोचते हैं कि हम ट्वेल्थ से स्टार्ट करेंगे प्रिपरेशन, कई लोग सोचते हैं कि हम इलेवन से करेंगे। मैं कहता हूं कि जिस दिन आपने सोच लिया कि डिफेंस में जाना है, उस दिन से आप अपने आप को अगर तैयार नहीं करोगे तो एसएसबी में आउट हो सकते हो, क्योंकि एसएसबी का रिजेक्शन रेट 98 से 99% है, यानी 100 में से एक, दो या तीन बच्चे ही सिलेक्ट होते हैं। कई बार पूरा पूरा बैच आउट हो जाता है, कई बार एक भी नहीं लेते, क्योंकि वो जो चाहते हैं वो क्वालिटी आपके अंदर नहीं होगी, ऑफिसर क्वालिटी, तो आप सिलेक्ट नहीं होगे। और लोग सोचते हैं 15 ऑफिसर लाइक क्वालिटी अगर वो हो गई हमारे अंदर, वो पता हो तो हो जाएगा, पता नहीं, वो आपके अंदर होना चाहिए। इसलिए डिफेंस अगर सोचते हैं तो जितना पहले स्टार्ट करेंगे उतना आपको फायदा मिलेगा। सेशन लॉन्ग है आपके लिए, पर जो बातें बोल रहा हूं, अगर ये बातें आपने समय रहते हुए सुनी और इस पे कुछ वर्क किया तो आपको इसका फायदा मिलेगा। फिर बात आती है जीएटी की। तो जीएटी कहने के लिए बहुत छोटा है पर बहुत बड़ी चीज है। इसमें आपको physics, chemistry, social studies, general science, bio, history, polity सब कुछ मिलेगा। तो आपको यहां पर सेवन टू टेंथ की सेवन टू टेंथ की एनसीईआरटी की बुक बहुत हेल्प करने वाली है। नहीं हो तो खरीद ले, हो तो अच्छी बात है।
पेपर के जब हम इसमें previous year के papers में आएंगे तो आपको काफी डिटेल मिलेगी। ये हुआ एक बेसिक कंसेप्ट जिसे आप ध्यान रखें। अब जब हम बात करते हैं तो एक छोटा सा मैं आइडिया देता हूं कि पेपर किस ढंग से होता है, कैसे कट ऑफ देखा जाता है। एक छोटा सा आइडिया दे रहा हूं आपको, इससे काफी चीजें समझ में आ जाएंगी क्योंकि ये चीजें कई लोग नहीं समझ पाते हैं। जैसे अभी मैंने 2019 का एक कट ऑफ का एक लिस्ट दिया है। 2019 में नंबर ऑफ वैकेंसीज जैसे दी हुई है, जैसे 447, 2208 आर्मी के लिए, नेवी के लिए 42 है, एयरफोर्स के लिए 92 है, नेवल एकेडमी के लिए 50 है, टोटल 392 है ना। नंबर ऑफ रिकमेंड कैंडिडेट कितने हुए वो सब दिया हुआ। अब बात करते हैं, जैसे यहां पर दिया हुआ मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड, ठीक है, इसमें मेडिकल भी होता है और मेडिकल के बाद एसएसबी के बाद एक मेडिकल, उसके बाद आप फाइनली रिकमेंड होते हैं या नहीं होते। जैसे मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड दिया है विथ एटलीस्ट 50%। इसका मतलब यह होता है कि जब NDA पेपर बनाता है तो दो तरह से कट ऑफ रखता है, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम। मैथ्स का जैसे उन्होंने बोला मिनिमम 25, यानी हर बच्चे के मिनिमम 75 नंबर होने चाहिए। जीएटी में मिनिमम 150 होना ही चाहिए, 75 मिनिमम 150 मिनिमम होना ही चाहिए। अब इन दोनों को जब ऐड करता है कोई बच्चा तो वो यहां कंफ्यूज हो जाता है, 225 हुआ पर यहां तो 342 लिखा है। यस, अब ये हुआ 342 में से 225 जब आप माइनस करते हैं तो आपको मिलता है 117। ये 117 जो स्कोर का डिफरेंस है ये इनमें से कहीं कमाना पड़ता है। मतलब कोई बच्चा मान लो 200 नंबर मैथ्स में ले आया तो 120 और इसमें 150 लाया तो भी क्वालिफाई। कोई बच्चा मान लो इसमें 300 ले आया, इसमें 75 ले आया तो भी क्वालिफाई। पर कोई बच्चा मान लीजिए मैथ्स में 200 नंबर लाया है पर जीएटी में 149 लाया है, ओवरऑल स्कोर होता है 200 प्लस 149, ये कई लोग नहीं समझ पाते, 349। इससे ज्यादा होने के बाद भी ये डिस्क्वालीफाई, क्योंकि इसका मिनिमम से एक नंबर कम है। या मैथ्स में मान लो किसी के 74 है और यहाँ 300 है तो भी ये डिस्क्वालीफाई। तो दो चीजों से आपको गुजरना होता है, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम। इसलिए जब बच्चे तैयारी करते हैं मैं बोलता हूं आप मिनिमम 25 की जगह 30 ले लें, यानी मैथ्स में 90, जीएटी में 180 और ओवरऑल आप 325 से लेके 350 मान के चलें। हर साल का अलग अलग आता है पेपर की टफनेस से, पर इन जनरल 330, 340, 350 ऐसे ही आता है, पर इतना एक मान के चले। तो आप अगर ऐसा सोच के चलते हैं कि 90 नंबर कम से कम मैथ्स, 80 ये, 180 पर 350 मुझे टोटल लाना, तो आप सेफ जोन में। बट ये लास्ट कैंडिडेट होता है, तो जितना ज्यादा स्कोर हाई होगा एसएसबी के टोटल के साथ आपको उसका फायदा मिलेगा। जैसे अगर आप एयरफोर्स में थोड़ी रैंकिंग हाई जाती, नंबर हाई जाते हैं, उसके बाद नेवल, फिर इंडियन आर्मी आती है। तो ये लास्ट कैंडिडेट है जो सिलेक्ट हुआ है। इसलिए मैं कहूँगा कि आप कोशिश करना चाहिए कि आप, क्योंकि मैथ्स में कोई भी बच्चा इजीली 200 तक और जीएटी में 350 से 400 तक बना सकता है, अगर एक सही समय पे सही तरीके से पढ़ाई की जाए तो। ऐसे नहीं तो वो सही समय सही तरीके से पढ़ाई के लिए आपको समय रहते हुए कुछ एक्शन लेना पड़ेगा। तो ये एक चीज है जो ध्यान रखनी है आपको। ये एक टेंटेटिव मैंने आइडिया दिया, हर साल के कट ऑफ कभी भी प्लस माइनस जाते हैं। जैसे अगर हम इसके बाद देखें तो देखिए 330 80 गया है और वही 25% मिनिमम, ओवरऑल 705, ये लास्ट कैंडिडेट है। तो ये एक मैंने आपको आइडिया दिया। नो डाउट डिफेंस में एक बहुत अच्छा आप करियर बना सकते हैं, बहुत अच्छे सैलरी पैकेजेस होते हैं, फैसिलिटीज नो डाउट अब तो सैलरी भी बहुत अच्छी हो गई है, फैसिलिटीज भी होती है आपको, बिल्कुल मेडिकल आपके लिए फ्री होता है, मिलिट्री से आपको सामान में टैक्सेस की छूट होती है, घर आपको मिलता है, आपके पास गाड़ी होती है, सब कुछ होता है। पर ये सोच के नहीं जाना है कि सैलरी बहुत अच्छी है, घर मिलेगा या फैसिलिटी, सोच के ये जाना है कि अगर मुझे कंट्री के लिए सर्व करना है, कुछ अच्छा करना है, तो मैं डिफेंस में जाके करना चाहता हूं। ये आपके अंदर का ड्रीम होना चाहिए। तो ये देखिए, और दूसरा, आप अगर टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में तो कुछ समय अगर आपके पास आर्मी कैंप कैंट वगैरह हो, डिफेंस कैंट हो, तो आप उधर कुछ समय जाइए, देखिए उनकी लाइफ स्टाइल, उनसे बात करिए, क्योंकि जितनी चीजें आपके अंदर आएँगी धीरे धीरे उतना फायदा आपको एसएसबी में मिलेगा। तो आज इस सेशन में इतना ही रखते हैं। धीरे धीरे आपको इस चैनल पे बहुत सारे सेशंस मिलेंगे और इसलिए मैं कहूँगा कि आप मेन चैनल भी सब्सक्राइब रखिए, इसको भी रखिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे और आपको एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन भी मिलती रहे। तो धीरे धीरे हम इस सेशंस में कई सारी चीजें कवर करेंगे। अभी जैसे एनडीए लिया है और भी जो एग्जाम्स हैं उनकी डिटेल, अब इसमें जो आप क्वेश्चंस लिखेंगे उसके लिए मैं फिर आपको अगर कोई डाउट होते हैं तो जरूर बताऊँगा। एक मैंने आपको आइडिया दे दिया। प्रिपरेशन के लिए मैंने बोला आपको एनसीईआरटी की बुक्स लें और प्रीवियस ईयर के पेपर्स की एक बुक ले लें, ये दो चीज अपने साथ रखें एंड देन स्टार्ट। 50% सिलेबस कोई बच्चा अच्छे से कर ले या 50% अच्छा स्कोर कर ले तो 900 का 50 होता है, 450 बहुत अच्छी रैंक के साथ वो जा सकता है। पर सही समय पे सही एक्शन लेने से ही कुछ रिजल्ट मिलता है, बिना उसके नहीं होता। दूसरा, अगर आप डिफेंस सोचते हैं तो एक आपकी लाइफ स्टाइल होना चाहिए, आपके उठने का, सोने का, खाने का, पीने का, सबका टाइम बहुत ही फिक्स होना चाहिए। एक रूटीन लाइफ अगर आप जी रहे हैं, एक डिसिप्लिन लाइफ जी रहे हैं, तो आपको उसके फायदे मिलेंगे। चलिए, thank you and all the best.